नमस्कार दोस्तों, यूट्यूब चैनल पे आपका स्वागत है। दोस्तों आज की वीडियो का टॉपिक है Bearing Number Calculation. दोस्तों हमारे पास एक सेंट्रीफ्यूगल पंप की बियरिंग हाउसिंग है और उसकी एक शाफ्ट है, और हमको ये नहीं पता कि इस बियरिंग हाउसिंग में किस साइज यानी किस नंबर के बियरिंग लगे थे। तो आज हम इस वीडियो में पंप की बियरिंग हाउसिंग और उसकी शाफ्ट से उसके नॉन ड्राइव एंड बियरिंग और ड्राइव एंड बियरिंग के नंबर कैसे पता करते हैं वो आज हम इस वीडियो में देखेंगे। तो दोस्तों वीडियो काफी इंफॉर्मेटिव होने वाली है, तो वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक जरूर देखें। और दोस्तों बियरिंग पे हमने जितने भी वीडियोस बनाई हैं उसकी प्लेलिस्ट का लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, आप वहां पे जाके उसको देख सकते हैं। और अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लें। तो चलिए दोस्तों वीडियो शुरू करते हैं। दोस्तों सबसे पहले हम पंप के नॉन ड्राइव एंड बियरिंग का नंबर पता करेंगे। जो नॉन ड्राइव एंड बियरिंग होता है वो यहां पे इस पोजीशन पे फिक्स होता है इंपेलर की तरफ, ठीक है दोस्तों। तो सबसे पहले हम इसका आईडी निकालेंगे बियरिंग का, और आईडी हमको कहां से मिलेगा, यहां पे जो शाफ्ट होती है इसके नॉन ड्राइव एंड पे जहां पे जो बियरिंग फिट होता है, तो हमने क्या करना है, इस शाफ्ट का यहां से ओडी लेना है, ठीक है दोस्तों। तो यहां पे जो नॉन ड्राइव एंड बियरिंग बैठना है तो यहां से हम इसका ओडी लेंगे, ठीक है। तो यहां पे मान लीजिए इसका ओडी आ रहा है, यहां पे हम इसका, इसका जो शाफ्ट का ओडी होगा वो बियरिंग का आईडी होगा, ठीक है। तो यहां पे हमको शाफ्ट का जो ओडी मिला है वो हम यहां पे मेंशन कर देते हैं 45 mm, ठीक है। अभी आईडी पता करने का दोस्तों बियरिंग के आईडी निकालने का एक फॉर्मूला होता है जो सबको पता है कि बियरिंग के लास्ट टू डिजिट को, ठीक है, ये सबको पता है कि बियरिंग के लास्ट, लास्ट टू डिजिट को अगर हम 5 से मल्टीप्लाई कर देते हैं तो हमारे पास क्या आ जाता है, बियरिंग का आईडी, ठीक है। तो यहां पे हमारे पास बियरिंग का आईडी आ जाता है। आईडी हमको पहले से पता है बियरिंग का, तो हम यहां पे लिख देते हैं, ठीक है। तो ये एक थंब रूल है कि अगर हम बियरिंग नंबर के लास्ट टू डिजिट को 5 से मल्टीप्लाई कर देंगे तो हमारे पास बियरिंग का आईडी आ जाएगा। आईडी हमारे पास पहले है, हमको क्या पता करना है, लास्ट डिजिट। तो हम क्या करेंगे, ये 05 से 45 को यहां पे 05 से डिवाइड कर देंगे तो हमारे पास क्या आ जाएगा, बियरिंग के लास्ट टू डिजिट, ठीक है। तो यहां पे अगर हम इसको डिवाइड कर देते हैं तो हमारे पास आ जाएगा 09, ठीक है। तो ये जो हमारे पास है ये बियरिंग के लास्ट टू डिजिट, टू डिजिट हमारे पास आ गए हैं। तो हम यहां पे इसको लिख देते हैं, ये जो फोर्थ डिजिट है वो है 9 और ये है थर्ड डिजिट, ठीक है। तो ये कितना है, 0। तो यहां पे हमारे पास दो डिजिट मिल गए हैं हमको बियरिंग नंबर के। अभी हमको पहला और दूसरा नंबर यानी पहला और दूसरा डिजिट पता करना है, तो वो कैसे करेंगे, हम बियरिंग के ओडी से पता करेंगे, ठीक है। तो ओडी हमको कहां से मिलेगा दोस्तों, बियरिंग ने बैठना है यहां पे, ठीक है, यहां पे नॉन ड्राइव एंड बियरिंग ने बैठना है। तो हमने क्या करना है, वर्नियर कैलिपर से यहां पे इसका ये वाला ओडी मेजर करना है, ठीक है। तो मान लीजिए अगर हमको ये डिमेंशन मिलती है 100 mm, ठीक है, तो मान लीजिए ये हमको मिलती है 100 mm। बियरिंग का ओडी तो हमको मिल गया है, मगर हमको ये नहीं पता कि ये जो बियरिंग का ओडी है ये बासठ सौ नौ का है, तिरसठ सौ नौ का है या फिर चौसठ सौ नौ का है, क्योंकि लास्ट के टू डिजिट तो हमारे पास है जीरो नाइन, मगर हमको सीरीज नहीं पता कि बासठ सौ सीरीज का बेरिंग लगा है, तिरसठ सौ का लगा है या फिर चौसठ सौ का लगा है। ओडी हमको मिल गया है, इंटरनेट की हेल्प हमने लेनी नहीं है। तो हम क्या करेंगे दोस्तों, मैंने आपको एक फॉर्मूला बताया था जिसमें मैंने आपको बेरिंग नंबर से उसका ओडी कैसे कैलकुलेट करते हैं वो बताया था तिरसठ सौ सीरीज का। तो वो फॉर्मूला था कि हमने पता क्या करना था, ओडी। तो क्या करना है, बियरिंग के लास्ट टू डिजिट को ओडी पता करने का फॉर्मूला है ये तिरसठ सौ सीरीज का। तो बियरिंग के लास्ट टू डिजिट यानी जीरो नाइन को मल्टीप्लाई करेंगे दस के साथ और प्लस कर देंगे इसमें दस। तो ये जो फॉर्मूला है ये बियरिंग के ओडी पता करने का है, ठीक है, और ये एप्लीकेबल होता है सिर्फ तिरसठ सौ सीरीज में। तो हमारे पास क्या आ जाएगा, अगर हम इसको कैलकुलेट करते हैं तो आ जाएगा हंड्रेड, ठीक है। यानी ये जो यहां पे बियरिंग लगा है उसका ओडी है हंड्रेड, आईडी है फोर्टी फाइव, और ये फॉर्मूला अगर हम इसमें ये जो फॉर्मूले से हम चेक किया है तो हमारे पास आ गया है हंड्रेड, ठीक है। तो ये जो बियरिंग है यहाँ पे लगा हुआ है वो तिरसठ सौ सीरीज का है, तो हमारे पास इसके पहले दो डिजिट भी हमको मिल गए हैं, ठीक है। यहाँ पे थ्री आ गया, यहाँ पे आ गया सिक्स। तो ऐसे हमने नॉन ड्राइव एंड बियरिंग के चारों डिजिट फाइंड आउट कर लिए हैं, ठीक है दोस्तों। चौसठ सौ नौ बियरिंग के नंबर से उसका ओडी कैसे कैलकुलेट करते हैं वो मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगा। दोस्तों अभी हम पंप के ड्राइव एंड बियरिंग का नंबर पता करेंगे। तो सबसे पहले हमको क्या पता करना है, आईडी। तो आईडी हमको कहां से मिलेगा, पंप की शाफ्ट से, यानी यहां पे ड्राइव एंड बियरिंग ने बैठना है। तो हम क्या करेंगे, वर्नियर कैलिपर से यहां पे ये वाला साइज लेंगे जहां पे बियरिंग ने बैठना है। तो मान लीजिए ये साइज हमारे पास आ गया है, हम इसको अज्यूम करते हैं कि ये हमारे पास साइज आ गया है फोर्टी, ठीक है। तो वही हमने फॉर्मूला यूज करना है, जैसे बियरिंग का आईडी पता करते हैं, कौन सा फॉर्मूला है कि लास्ट डिजिट को अगर हम पांच से मल्टीप्लाई करते हैं तो हमारे पास आईडी आ जाता है, ठीक है। आईडी हमारे पास यहां पे है, तो हमने क्या पता करने हैं, लास्ट डिजिट। तो यहां पे लास्ट डिजिट वही फॉर्मूला हम लिखेंगे, मल्टीप्लाई करेंगे जीरो पांच के साथ। तो आईडी तो हमारे पास है फोर्टी, तो लास्ट डिजिट पता करना है तो इसको हम फोर्टी, ये पांच जीरो पांच नीचे आ जाएगा, तो इसको अगर हम डिवाइड करेंगे तो आ जाएगा हमारे पास जीरो एट, ठीक है। तो यहां पे हमारे पास बियरिंग के लास्ट के दोनों डिजिट हमने कैलकुलेट कर लिए हैं बियरिंग के आईडी से, ठीक है। तो यहां पे फोर्थ डिजिट हम लिख देंगे एट और जो थर्ड डिजिट है वो है जीरो, ठीक है। तो हमको पता करना है अभी फर्स्ट डिजिट और सेकंड डिजिट, यानी हमको बियरिंग के ये जो पहले सीरीज वाले बियरिंग है, ये नंबर हैं, ये पता करने हैं कि इसमें बासठ सौ का लगा है, यहाँ पे तिरसठ सौ का लगा है या फिर चौसठ सौ का लगा है। और जो ये ड्राइव एंड बियरिंग होता है इसमें दोस्तों तिहत्तर सौ नौ और तैतीस सौ नौ बियरिंग भी यूज किए जाते हैं। ये जो बियरिंग होते हैं ये एक्सियल लोड ज्यादा लेते हैं, तो किसी किसी पंप में ज्यादातर ये वाले बियरिंग भी यूज किए जाते हैं। ज्यादातर डबल रो का बियरिंग का यूज किया जाता है जो तैंतीस सौ सीरीज के होते हैं। तो वो हम कैसे पता करेंगे वो अभी हम देखेंगे। दोस्तों अभी हमको पता करनी है बियरिंग के फर्स्ट और सेकंड डिजिट कि इसमें बासठ सौ सीरीज का बियरिंग है, तिरसठ सौ का है, चौसठ सौ का है या फिर तिहत्तर सौ का है या फिर तैंतीस सौ नौ का है, क्योंकि जो ड्राइव एंड बियरिंग यूज किए जाते हैं उसमें तैंतीस सौ सीरीज का भी यूज किया जाता है, ठीक है। तो ये हमको कहां से मिलेगा, बियरिंग के ओडी से। तो ओडी पता करने के लिए हमको क्या करना पड़ेगा दोस्तों, वर्नियर कैलिपर लेना है और यहां पे हमने बियरिंग हाउसिंग में इसका इंटरनल डायमीटर चेक करना है। यहां पे ये जो इंटरनल डायमीटर है ये बियरिंग का ओडी है, क्योंकि यहीं पे इसी शीट पे बियरिंग ने बैठना है, ठीक है। तो मान लीजिए हमने ये जो डायमेंशन ली है ये आ गई है हमारे पास 90 mm, ठीक है दोस्तों। तो इससे हमने क्या करना है, बियरिंग के पहले और दूसरे डिजिट को निकालना है जैसे हमने ऊपर निकाला है। दोस्तों ओडी हमारे पास आ गया है 90 mm। हमको पहले और दूसरे डिजिट पता करने हैं कि ये तिरसठ सौ सीरीज का है या फिर तैंतीस सौ सीरीज का है या फिर बासठ सौ सीरीज का है। तो वैसे ही हम ओडी से हम उसके पहले डिजिट निकालेंगे। दोस्तों मैंने आपको फॉर्मूला ये वाला बताया है जो तिरसठ सौ सीरीज का है, तो सबसे पहले हम तिरसठ सौ सीरीज से ही इसको चेक कर लेते हैं, ठीक है। तो तिरसठ सौ सीरीज से हम चेक करेंगे तो फॉर्मूला क्या है, बियरिंग के लास्ट डिजिट को मल्टीप्लाई करना है दस के साथ और प्लस कर देना है इसमें दस। दोस्तों यहां पे जीरो एट है, ये मैंने जीरो नाइन गलती से लिख दिया क्योंकि हमारे जो लास्ट डिजिट है वो जीरो एट है, तो हम जीरो एट को मल्टीप्लाई करेंगे दस के साथ और प्लस कर देंगे इसमें दस, तो हमारे पास कितना आ गया नाइनटी, ठीक है। यानी तिरसठ सौ आठ जो बेरिंग है, अगर हम इसको, ये हमारे पास सेकंड डिजिट मिल गया है थ्री और फर्स्ट डिजिट मिल गया है सिक्स, यानी जो तिरसठ सौ आठ बियरिंग नंबर है उसका ओडी होता है 90 mm और हमारा हमको जो ओडी बियरिंग हाउसिंग से मिला है वो भी 90 mm है, तो यानी इसमें जो बियरिंग लगेगा वो लगेगा तिरसठ सौ आठ का, ठीक है। और अगर आपको डबल कंफर्म करना है तो आपने क्या करना है दोस्तों, ये वाली यहाँ पे ये जो सीट है जहां पे बियरिंग ने बैठना है, आप यहाँ पे इसकी ये वाली थिकनेस भी चेक कर सकते हैं वर्नियर कैलिपर से। आप इसमें ऐसे यहाँ पे वर्नियर कैलिपर लगा के देख सकते हैं कि यहाँ पे ये जो शीट बनी हुई है उसकी थिकनेस यानी उसकी मोटाई कितनी है, क्योंकि जो तिरसठ सौ आठ बियरिंग होता है उसकी जो थिकनेस होती है ये वाली, वो होती है, थिकनेस होती है उसकी 23 mm। तो अगर ये थिकनेस 23 mm से ज्यादा है तो वहां पे 3309 बियरिंग यूज किया गया है। तो अगर थिकनेस ज्यादा है तो वहां पे जो बियरिंग नंबर है वो 3309 लगा हुआ है, क्योंकि जो 3309 होता है, 7309 होता है, 6309 होता है, तो इनके ये जो सीरीज ये वाले हैं, जो मीडियम सीरीज, ये वाला डिजिट जो है मीडियम सीरीज बताता है, इनके सभी के ओडी सेम होते हैं। यानी तिरसठ सौ नौ का भी ओडी 90 है, तिहत्तर सौ नौ का भी 90 है, तैतीस सौ नौ का भी 90 है, मगर इनकी जो थिकनेस होती है वो अलग-अलग होती है। दोस्तों मैंने एक वीडियो में आपको थिकनेस कैसे फाइंड आउट करते हैं वो भी बताया है, उसका लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। ठीक है, तो यहां पे अगर इसकी थिकनेस 23 है तो ये आप मान लीजिए कि उसमें तिरसठ सौ आठ बियरिंग नंबर लगा है। तो दोस्तों ऐसे हम बिना इंटरनेट की हेल्प से बियरिंग, बियरिंग हाउसिंग से और पंप की शाफ्ट से उसके नंबर पता कर सकते हैं कि उसमें नॉन ड्राइव एंड पे कौन सा बियरिंग नंबर लगा है और ड्राइव एंड पे कौन सा बियरिंग नंबर लगा है। और दोस्तों जो डिस्क्रिप्शन में मैंने आपको बियरिंग की प्लेलिस्ट दी है उसको एक बार आप जाके जरूर चेक करें, आपके जो भी डाउट होंगे सब क्लियर हो जाएंगे। और इस वीडियो के रिलेटेड अगर आपके मन में कोई भी क्वेश्चन है तो आप नीचे कमेंट करके पूछ सकते हैं, आपको उसका रिप्लाई जरूर मिलेगा। ठीक है, वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक जरूर कर दें और ज्यादा से ज्यादा इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर करें ताकि ये इंफॉर्मेशन सबके तक पहुंच सके। और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लें। Thanks for watching.